कोल माइंस रेगुलेशन 216 यह regulation heavy earth moving machineries के मेंटेनेंस, ऑपरेशन और डिज़ाइन के बारे में इसमें बताया गया है। आइए हम लोग देखते हैं मेरे अपने यूट्यूब चैनल में क्या-क्या प्रोविजंस हैं, क्या-क्या सावधानियाँ इसमें बताई गई हैं, क्या ऑपरेशन की क्या कंडीशंस होगी, कैसे ट्रेनिंग होगी heavy earth moving machineries की। आइए हम लोग शुरू करते हैं आज का वीडियो। इसका पहला पॉइंट, प्रत्येक सॉवेल, ड्रैगलाइन, डोजर और सरफेस माइनर को इस प्रकार से डिजाइन किया जाएगा, उसकी रचना की जाएगी कि उसे ऑपरेट करा करने वाला या चलाने वाला ड्राइवर, Operator या चालक को बिना किसी रुकावट के, बिना किसी बाधा के या तकलीफ के सभी तरफ उसको दिखाई दे, ऐसा उसका डिजाइन होगा। दूसरा पॉइंट, ऐसी प्रत्येक heavy earth moving machinery जिसमें ट्रक, टिपर और डंपर भी शामिल है, उनकी बनावट, उनकी रचना, उनकी निर्माण, उसका कंस्ट्रक्शन के भीतर ऐसे सुरक्षा उपकरण, सेफ्टी devices और सेफ्टी फीचर्स होंगे जो कि चीफ इंस्पेक्टर के द्वारा समय-समय पर उनके जनरल आदेश या सामान्य या विशेष आदेश के द्वारा उसमें बताए गए हों, वे सारे फीचर्स, सेफ्टी devices उस यंत्र की, की संरचना में शामिल रहेंगे। तीसरा पॉइंट, ट्रक के चेचिस पर स्थापित या ट्रक पर mounted tube well drill machine जो कि पानी की खोज करने के लिए बनी है, उसका प्रयोग ब्लास्ट होल की ड्रिलिंग के लिए नहीं किया जाएगा। इसके लिए विशेष रूप से माइनिंग पर्पस के लिए बनाई गई ब्लास्ट होल ड्रिल मशीन ही प्रयोग में लाई जाएगी। चौथा पॉइंट, प्रत्येक heavy earth moving machinery को मैनेजर द्वारा ऑथराइज, अपॉइंट किए गए कॉम्पिटेंट पर्सन या सक्षम व्यक्ति के द्वारा ही चलाया जाएगा या ऑपरेट किया जाएगा या उनके, उनके चार्ज में रखा जाएगा और ऐसे व्यक्ति को Operator या ड्राइवर के नाम से पुकारा जाएगा।
पांचवा पॉइंट, ऐसे सारे व्यक्ति जिन्हें H E M M heavy earth moving machineries को ऑपरेट करने, चलाने के लिए नियुक्त किया गया है, ऐसे सारे के सारे लोग उन मशीनों को चलाने के लिए पहले से ही ट्रेनिंग, प्रशिक्षण प्राप्त किए हुए रहेंगे और उनकी यह चलाने की योग्यता की परीक्षा या एवेल्यूएशन या उसकी मान्यता मैनेजमेंट के द्वारा बनाई गई एक बोर्ड या कमेटी के द्वारा की जाएगी। परंतु उस बोर्ड या समिति की जिसमें ट्रेनिंग जो बनाई गई है, उस बोर्ड में या समिति में ट्रेनिंग देने वाले सदस्यों को नहीं रखा जाएगा। परंतु उस ट्रेनिंग देने वाले ऑफिसर को चाहें तो selection board में ऑब्जर्वर के रूप में रखा जा सकता है। यानी ट्रेनिंग देने वाले लोग अलग रहेंगे और उनको सिलेक्शन करने वाले लोग अलग रहेंगे। छठवां पॉइंट, केवल ऐसे मैकेनिक या फिटर जिनके पास वैध वैलिड ड्राइवर या Operator या ऑपरेट करने का लाइसेंस होगा, केवल वही फिटर या मैकेनिक HEMM का heavy earth moving machineries का टेस्ट या टेस्ट रन या टेस्ट ड्राइव करेंगे। या सातवां पॉइंट, केवल Operator मैनेजर द्वारा, केवल Operator मैनेजर या मैनेजर के द्वारा नियुक्त या अथराइज किया हुआ व्यक्ति ही HEMM पर सवार हो सकता है, उस पर राइड कर सकता है या उसे राइड करने की अनुमति दी जा सकती है। वीडियो समाप्त। अगर आपको अच्छा लगा हो, आपके लिए उपयोगी लगता हो आपको, तो like, share, subscribe, advice, comment जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।